देखिए कि अब बिल्कुल हमारे पास में, लेकिन इतना आसान नहीं है यहाँ से लाना, क्योंकि पानी का जो बहाव होता है उसको बोट को उससे भी बचाना होता है कि बहाव में, और इसके अलावा झाड़ियाँ, अलग अलग मुसीबतें हैं यहाँ पर, उसमें कैसे लाया जाए पानी। कई 5 फुट है, कई 10 फुट है, कई 3 फुट है, तो इस तरीके की ऐसी स्थितियाँ रहती है। तो इसमें काफ़ी SDRF की टीम को काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। अब आप देखिए कि किस तरीके से ये बोट पीछे चल रही होगी, लेकिन जैसे ही नज़दीक आई तो कुछ दिक्कतें पैदा हो रही होगी, इसलिए आ रहे हैं। अब आप सामने देख रहे हैं कि लाइफ जैकेट पहने हुए जो बीच में बैठे हैं वो लोग होंगे जो फंसे हुए हैं, गांव के लोगों को उनको लाया जा रहा है, आगे पीछे SDRF के लोग हैं। अब कोशिश की जा रही है यहाँ से कि इसको कैसे किस साइड से बोट को यहाँ बाहर किनारे तक लाया जाए, ये भी एक चुनौती है। तो बोट को अंदर ले जाना और फिर उसके बाद में उसको बाहर निकालना, तीन तरह की चुनौती अलग अलग होती है। बोट को जब अंदर जब बोट चलती है पानी के अंदर तो एक रफ्तार से चलती है, लेकिन जैसे ही किनारे पर आती है तो उसको।
और ये एक बड़ी दिक्कत है भवानी पाली के इलाके में, जिस तरीके से नदी नाले उफान पर हैं, वहां आसपास लोगों को बड़ी दिक्कत हो रही है। और हम यहाँ पर जहां मौजूद हैं यहाँ भी कुछ ऐसा ही नजारा देख सकते हैं, कई रास्ते भरे हुए हैं। लेकिन सिर्फ यही वो इलाका नहीं बल्कि राजस्थान के ऐसे कई इलाके हैं जहां पर बड़ी दिक्कत, और वो तस्वीरें भी हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे कि आखिर जहां पर ऑरेंज अलर्ट और कई जगह रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया है, यानी अब biparjoy का असर राजस्थान के कई और इलाकों में देखने को मिलेगा और इसीलिए एहतियातन यहां पर अलर्ट जारी कर दिया गया है। लोगों को सचेत रखा जा रहा है। कुछ लो लाइन इलाके हैं जहां से लोगों को शिफ्ट करने के लिए कहा गया है या फिर यहां से शिफ्ट हो जाने के लिए कह दिया गया है। लेकिन कुछ तस्वीरें जो हमारे दर्शक इस वक्त देख रहे हैं देश के नंबर 1 न्यूज चैनल News18 India पर, कई ऐसी तस्वीरें हैं, चाहे पाली की हो, टोंक की हो, अजमेर की हो, सिरोही की हो, कई जगह इस तरह की दिक्कत, छोटे नदी नाले लगातार उफान पर हैं। इसके अलावा कुछ बड़ी नदियां जो लगातार अब इस तरीके के बड़े बहाव की वजह से लोगों के लिए अब परेशानी का सबब बन गई है। लेकिन खास बात यह है कि कई इलाकों में बांध का पानी भी दाखिल हुआ है और लोगों की दिक्कत बढ़ गई है। लेकिन कुछ जिलों में राजस्थान के अब अलर्ट जारी कर दिया गया है।
राजस्थान में आफत वाली बारिश इस वक्त जारी है, हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं।
बिल्कुल हालात ऐसे हो गए हैं कि कई जगहों पर पानी भर गया है, पानी ने कब्जा कर लिया है, जिससे लोगों की परेशानी और ज्यादा बढ़ रही है।
इस बीच मौसम विभाग ने एक बार फिर से रेड अलर्ट जारी कर दिया है। मैप के जरिए हम आपको बताएंगे।
मैप के जरिए आपको बताने की कोशिश करते हैं कि किन किन इलाकों में रेड अलर्ट जारी किया गया है, कहां पर येलो अलर्ट जारी किया गया है, कहां पर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। रीमा देखिए, रेड अलर्ट कहां कहां पर जारी किया गया है। टोंक ये पहला इलाका जहां पर भारी से भारी बारिश हो सकती है, रेड अलर्ट जारी किया गया है।
ये राजस्थान का मैप और कौन कौन से जिले अभी तक ज्यादा प्रभावित है जहां रेड अलर्ट है, उसमें पाली, बूंदी, टोंक, सवाई माधोपुर, जहां से हमारी टीमें ग्राउंड रिपोर्ट्स आप तक पहुंचा रही है कि वहां रेस्क्यू टीमें मौजूद है और लोगों को मदद भी पहुंचा रही है जो मदद उन्हें चाहिए।
बिल्कुल, तो रेड अलर्ट के तमाम इलाके अब आपको बता देते हैं कि ऑरेंज अलर्ट कहां पर जारी किया गया है, यानी कि यहां पर भी बारिश हो सकती है और ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और बारिश हो भी रही है। कोटा, बारां, दौसा, ये तमाम इलाके जहां पर भारी बारिश का अनुमान जताया जा रहा है।
हालांकि रेड अलर्ट की तुलना में यहाँ ज्यादा खतरा तो नहीं है, लेकिन फिर भी अब येलो अलर्ट पे हम फोकस करेंगे। राजस्थान का मैप एक बार फिर से आपके सामने, अजमेर, जयपुर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, धौलपुर, झालावाड़। यहाँ चुनौती तो है, परेशानी तो है, लेकिन अन्य जगहों की तुलना में यहाँ कम है।
तो biparjoy का असर जो गुजरात में देखने को मिला, उसके बाद ये तूफान राजस्थान की तरफ बढ़ रहा है और जो तस्वीरें लगातार हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं, किस तरह से कुछ इलाके खासतौर पर प्रभावित हुए हैं। जो ग्रामीण इलाके हैं यहां पर उन नदियों का पानी भी दाखिल हो गया है जो उनके नजदीक से ही बहती है और ऐसे में कई लोगों की मुश्किलें राजस्थान के कई इलाकों में बढ़ती नजर आ रही है। हालांकि एहतियात बरती जा रही है, एसडीआरएफ लगातार सचेत है, कुछ लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। ऐसे ही कई हादसे भी रास्ते में हुए हैं जहां पर एक ट्रक चालक को रेस्क्यू किया गया है। सेना अलर्ट पर है, सेना के जवान लगातार देवदूत की भूमिका में दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में जबकि राजस्थान के कई जिले लगातार प्रभावित हो रहे हैं, शहरी इलाकों में जहां पर एहतियात बरती जा रही है, वहीं कई ग्रामीण ऐसे इलाके हैं जहां और बड़ी दिक्कत है लोगों को। कई लहलहाती फसल जो इस लगातार biparjoy तूफान की वजह से आए बेमौसम बारिश की वजह से डूबी हुई है, तो कई जगह रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है।
रेगिस्तान में सैलाब, बारिश बेहिसाब। राजस्थान में आफत वाली बारिश, सड़कों और घरों पर पानी का कब्जा। biparjoy तूफान ने पहले गुजरात में जमकर तबाही मचाई, लेकिन अब गुजरात के पड़ोसी राज्य राजस्थान में उसका बड़ा असर दिख रहा है। राजस्थान के कई जिलों में भारी बारिश हो रही है, जिसके बाद लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। भारी बारिश की वजह से कहीं पेड़ गिरे, कहीं पुल बह गए, तो कहीं सड़कों और घरों पर पानी ने अपना कब्जा जमा लिया। पहले इस तस्वीर को देखिए। ये राजस्थान के अजमेर का सबसे बड़ा हॉस्पिटल राजकीय जवाहरलाल नेहरू अस्पताल है, जहां इस कदर बारिश हुई कि अस्पताल के कॉरिडोर में पानी बहता दिखा। यहां तक कि अस्पताल के ज्यादातर वार्डों में भी पानी ने कब्जा जमा लिया। इस दौरान सबसे ज्यादा परेशानी वहां भर्ती मरीज और उनके परिवार वालों को हो रही है। मरीज पानी से भरे वार्ड में ही एडमिट होने और इलाज कराने को मजबूर दिखे। biparjoy तूफान का सबसे ज्यादा साइड इफेक्ट राजस्थान के jalore में दिखा। jalore के कई इलाकों में भारी बारिश के बाद बाढ़ जैसे हालात दिखे। लोगों की परेशानी बढ़ती ही जा रही है। jalore के सांचौर का तो सबसे बुरा हाल देखा जा रहा है। सड़कों पर कई फीट पानी भर गया, जो अब लोगों के घरों और दुकानों में भी घुस गया है, जिसके बाद लोग जुगाड़ टेक्नोलॉजी से पानी को बाहर निकालते दिखे।
खासतौर पर इस तरह के पंप लगा करके अब यहां से बेसमेंट का पानी या निचले इलाकों का पानी खाली कराने की कोशिश की जा रही है, ताकि जल्द से जल्द ये पानी खाली हो और लोग राहत की सांस ले सके। शासन प्रशासन से भी वो कुछ राहत और मदद की उम्मीद कर रहे हैं। हालांकि एसडीआरएफ की टीमें लगातार निचले इलाकों में हैं, जहां पर जाकर के वो लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित जगहों पर पहुंचाने का काम में जुटी हुई है। लेकिन इस तरह से मार्केट के लोग अभी भी पंप का सहारा ले रहे हैं ताकि वहां बेसमेंट में भरा पानी, निचले इलाकों में भरा पानी जल्द से जल्द खाली हो सके।
अब इस तस्वीर को देखिए, लोगों के घरों में कैसे पानी ने कब्जा जमा लिया। खासकर कच्चे घर वाले लोगों की मुसीबतें बढ़ गईं। लोग अपने घरों से बाल्टी और दूसरे सामान से पानी को बाहर निकालते दिखे।
नगर का कॉलोनी है सब।
कितने ऐसे मकान हैं, ये कितने ऐसे मकान हैं यहाँ पर जो इस पानी की वजह से इफेक्टेड थे, प्रभावित थे?
सर ये मेरे यहाँ पानी नहीं आता था, आरिसा रोड पे पानी जा रहा था। आरिसा रोड 100 फुट की जगह है, उन 100 फुट की जगह पे इस लोगों ने नाला नहीं निकाला। फिर हमारी कच्ची बस्ती देख के, गरीब परिवार देख के इस राजनीतिक से नाला डाल दिया यहाँ और हमारा घर पूरा बर्बाद हो रहा है।
ये जो स्थानीय लोग हैं ये अपने नजरिए से भी चीजों को समझते हैं और बताते हैं कि आखिर क्यों ऐसी बड़ी दिक्कत हुई है। कुछ पेड़ ऐसे ही रास्ते में टूटे गिरे थे।
biparjoy तूफान का असर राजस्थान के पाली में भी दिख रहा है। जिले के ग्रामीण इलाकों में इसका ज्यादा असर दिखा। इस तस्वीर को देखिए, जहां चारों ओर पानी ही पानी दिखा। सड़कों पर कई फीट पानी भरा है, जिसके बाद सड़कों पर आवाजाही रुक गई। लोग अपने घरों में ही रहने को मजबूर हैं। हालांकि राजस्थान में आगे भी तूफान का असर जारी रहने की संभावना है, क्योंकि मौसम विभाग ने कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। लोगों से घर